माता कलीसिया 26 नवंबर को संत योहन BERCHMANS का त्योहार मनाती है। आइए संत योहन BERCHMANS के बारे में संक्षेप में कुछ जानने का प्रयास करें। संत योहन BERCHMANS बेल्जियम देश से आते थे। उनके पिताजी जूते बनाने का काम बड़ी कुशलता से करते थे। योहन की मां का तबीयत अच्छी नहीं रहती थी, पर उसे वह बहुत प्यार करते थे। वेदी सेवक बनने में संत योहन BERCHMANS को खूब मजा आता था और उसे अद्भुत अनुभूति होती थी। एक ही दिन में करीब 2 या 3 बार सेवक बना करते थे। प्रारंभिक शिक्षा के समय एक पुरोहित इनके गुरु हुए। वह पुरोहित जहां कहीं भी जाता था संत योहन को अपने साथ ले जाता था। बचपन में अपने हम उम्र वालों के साथ नाटक भी लोगों को दिखाया करते थे। एक बार इन्होंने सुसाना को बचाने वाले दृश्य में नबी दानियल की भूमिका बहुत उत्कृष्टता से निभाई थी। उनके जीवन में धार्मिकता कूट कूट कर भरी हुई थी। माता मरियम की भक्ति करना, क्रूस रास्ता में शामिल होना, ये बचपन से ही उन्हें बहुत अच्छे लगते थे। वे हर चीज वस्तुओं के महत्व को खूब अच्छी तरह से समझते थे। उनके लिए हर बात और घटना में ईश्वर की योजना नजर आती थी। ये स्वाभाविक तौर से नम्र, हंसमुख और दयालु थे। बचपन से ही एक पुरोहित बनने की चाहत थी। संत अलोइस गोंजागा के जीवन से ये बहुत प्रभावित हुए थे, जो उनके लिए हमेशा एक आदर्श रहे। 13 साल के होने पर पुरोहित बनने की बात को अपने परिवार वालों को बताया। ये बात उनके पिताजी के लिए दुविधा वाली स्थिति उत्पन्न कर दी, क्योंकि उनका, उनकी परि-, उनका पारिवारिक स्थिति अच्छी नहीं थी और उनका काम अच्छा नहीं चल रहा था। बाद में काफी चिंतन और प्रयास के बाद उसके पिताजी संत योहन की चाहत को पूरा करने के लिए एक अच्छी व्यवस्था की। उस व्यवस्था के तहत संत योहन को एक पुरोहित के यहाँ काम पर लगाया और उससे उसकी पढ़ाई जारी रखने का समझौता हुआ। वह पुरोहितों की सेवा के काम के साथ अपने सभी कामों को बड़ी खुशी से और कुशलतापूर्वक करते थे।
बाद में यीशु समाज धर्म संघ में भर्ती हुए और पुरोहिताई की पढ़ाई जी जान से करने लगे थे। वे मात्र पांच साल ही पुरोहिताई प्रशिक्षण में रहे और 22 साल के कम उम्र में उनका देहांत हो गया। इनके दफन के समय एक बड़ी भीड़ एकत्रित हुई और वहां कई चमत्कार भी हुए। संत पिता लियो तेरहवें ने 1888 ईस्वी को उसे संत घोषित किए। संत योहन की बड़ी विशेषता यह थी कि वे साधारण कामों को भी वे असाधारण ढंग से करते थे और सदा पवित्रता में आगे बढ़ते थे। उनका हर काम ईश्वर को समर्पित होता था। संत योहन BERCHMANS सभी वेदी सेवकों के संरक्षक संत हैं।